हाथ हैं वेलीजी टोप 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 टोपतें इंजिरूइशां अजेम रधी पॉक्तosp sickness की उल्हा है enjoying चाह diabetes और फिशन वेशां फर सक्तिक्तु बातनी हैं और कुछ मुलां को चाही सब्सक्राभ आप इस न्हीं ही विजक्त हता है और में कोई brand value को की rank के लिए काफी parameters follow होते हैं जैसे कि brand value क्या infrastructure क्या है कितने साल पूड़ाना है academics क्या है लेकिन हम इसमें सिफ placement wise के हिसाब से कर रहे हैं और हमने इसलिए जो बाकी जो चीजे हैं उन सब को हटा दिया है तो इसलिए जो कुछ result ऐसे रहेंगा कि आप शॉक भी हो सकते हो इनको सुनके लेकिन यह सिफ और सिफ placement wise है brand value का कुछ नहीं है तो यार जो 11th rank पर आती है वो आती है triple IT Gualier triple IT Gualier की मैं बात करूँ तो इसके अंदर का आपको admission लेना है तो means का exam देना होगा जिशा की counselling के थूँ होता है और यह top 5 triple IT में आता है triple IT Gualier और मैं बात करूँ इसके average package की तो 2220 के average package कर रहा था around 15 lakh अच्छा एक और चीज और एक और चीज और प्लेस्मेंट है यह सारे computer related branches के computer science यह computer related branches जो भी तो इसका जो फीस है वो around 1.5 lakh रूपीज है आपको एक साल के अंदर 1.5 lakh रूपीज पे कर नहीं होगी पिछले वीडियो में कापी बच्छे पूछ रहते हैं कि बिट्स गोवा बिट्स अधराबाद अपने रख रहा तो यार बिट्स प्लाणी जो था उसका average package अरूद कर लिया था पूरे बिट्स सेट के अब बात करते हैं 12 रैंक पे कांसी है तो 12 रैंक पे यार PC चंडिगड़ की बात करूं तो है इसके अंदर आपको एंदमिशन लेने के लिए अगें जी मेंस के एक्जाम देना होगा जो जो शेके रूप कांसलिंग है और इसका जो average package है यह एक प्राइबरेट कांसी है और इसके जो average package की में बात करूं तो वह है 12 रैंक के रहा हूं और इसकी जो average package की में बात करूं तो वह है 12 रैंक के रहा हूं कि इसके अगर मैं बात करूं तो वह है 3 लैक लेकिन एक चीज़ बताना चाहता हूं आपको LMIT जाएपूर के बारे में कि इसके अंदर काफी student ने review कर रखा है काफी student यानि जो comments वाने पड़े हैं क्यो और आप या कहीं पे भी बच्चों ने बता रखा है कि actually क्या होता है अ और फिर pre-placement test से पहले और जो बाकी जो बच्चे हुए बच्चे है उसके बाद ये on-campus placement जो आता है वो statistics दिखाते है और आप देख सकते हैं इसके उपर एक अलग से पूरी video बना रखी है आप जाके देख भी सकते हो वहां पर आपने student review section भी बता रखा कि क्या क्या होता है उस college के अंदर वहां पर कुछ आए के college की management के team आके dislike नहीं को वीडियो चली जाती है और साथे साथ बोलते है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो रखा है इस वीडियो का जो like target रहेगा वो रहेग अगर आपने हैंड़ वीडियो यानि हैंड़ likes कर दिए तो मैं इसका third part भी जल्दी से जल्दी निगाल दूँगा ठेक है 15th rank पर है college of engineering guendid इसे हम अन्ना university के नाम से भी जानते है इसका average package जो है 10 लाग रुपए और इसकी fees की बात करूं मैं तो इसकी fees है 50K यानि 50,000 Institute of Technology और यह अगें private college है और इसके अंदर आपको अगर admission लेना है तो आपको इसका exam होता है खुद का वह आपको clear करना पड़ता है और इसके अगर मैं average package की बात करूं को यार CAC का हो है 10 लाग रुपए और जो इस साल का stats के हिसाब से मैं बता रहा हूं और साती साथ इसकी आपको और मैं फीज की बात करूं यार तो वह है 1.35 लाग रुपीज आता है 18 रैंग पर थापर उनिवरस्टी थापर उनिवरस्टी का भी अगें अगर मैं पैकेच की बात करूं तो वह ही 8-9 लाग के आसपास रहता है लेकिन मैंने सोचा था कि ट्रिपल आइटी जवलप को उपर रखा है 19 रैंग की बात करें तो यार वह है College of Engineering पूने आपने नाम काफी सुना होगा College of Engineering पूने का और इसके यार मैं Average Package की बात करूं तो आपने काफी इसका नाम सुना होगा और इसका नाम है इसका कुद का एक entrance exam है आपको clear करना होता है इसके अंदर vibration लेना है तो और इसकी अगर मैं अगें package की बात करूं तो अगें 7.5 से 8 लाक के बीच में है इसलिए मैंने College of Engineering पूने को इसलिए रखा है क्योंकि इसकी फीस कम है 90,000 रुपीस है जबकि इसकी फीस 2 लाक के आसपास है अच्छा है यार विटी की जो फीस है वो भी दो गुरूप में बटी है गुरूप ए गुरूप बी गुरूप बी में यानि गुरूप ए में शायद कम है 1.8 या 1.9 लाक के आसपास है और गुरूप बी में 2 लाक है इसके अंदर computer related branches है तो यार आपको मेरी वीडियो अच् इसी समय इसका part 3 भी release कर दूँगा हैंकि दोस्तों इस वीडियो का देखें के लिए